नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज़ है टॉप जीके एमसीक्यू सीरीज़, और इस सीरीज़ की आज हम एक सौ छियासठवीं क्लास यहाँ पर कवर करेंगे। और आज के वीडियो में भी आपके जो जीके जीएस के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं उनको एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ पूरी डिटेल के साथ यहाँ पर कवर करेंगे। अगर आपने इस सीरीज़ की पिछली क्लासेस को नहीं देखा है तो आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, कौटिल्य किस स्थान पर राजनीति विज्ञान और अर्थशास्त्र के प्राध्यापक थे? तो कौटिल्य, जिनको चाणक्य भी कहा जाता है, चाणक्य का ही नाम क्या था? कौटिल्य था। क्वेश्चन यह है आपका कि चाणक्य कौन से विश्वविद्यालय में पढ़ाते थे? चाणक्य मौर्य काल के हैं और मौर्य काल के समय में जो शिक्षा का सबसे प्रसिद्ध केंद्र था वो एकमात्र आपका तक्षशिला था। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। नालंदा विश्वविद्यालय आपके बाद में बना गुप्त काल में, और विक्रमशिला विश्वविद्यालय बना था जब पाल नरेश धर्मपाल ने उसकी स्थापना करी। तो मौर्य काल की बात कर रहा है, मौर्य काल के काल में केवल तक्षशिला था जहां पर चंद्रगुप्त मौर्य ने भी शिक्षा ग्रहण करी, और वहां पर गुरु कौन थे उनके या वहां पर टीचिंग कौन करते थे, तो चाणक्य करते थे। ठीक है, विश्व का सबसे पुराने विश्वविद्यालयों में से एक माना जाता था तक्षशिला को। ठीक है, अगला, इनमें से किसने भारत में फारसी त्यौहार नवरोज की शुरुआत करी थी? तो देखिए, जो फारसी त्यौहार है यानी ईरानी त्यौहार है नवरोज या नौरोज जिसको लिखा जाता है, इसको भारत में मनाने की शुरुआत जो आपका बलबन था दिल्ली का सुल्तान, इसके द्वारा शुरू किया गया। पूरा नाम इसका गयासुद्दीन बलबन था। गयासुद्दीन बलबन 1266 से लेकर 1287 तक दिल्ली की गद्दी पर सुल्तान के पद पर रहा और इसी के द्वारा जो ईरानी त्यौहार है, फारसियों का त्यौहार है नवरोज, इसको शुरू किया गया। एक क्वेश्चन और बनता है कि अपने दरबार को ईरानी तौर तरीकों से किसने सजाया, तो उसका आंसर भी आप बलबन को ही टिक करेंगे। बलबन ने अपने दरबार में सिजदा और पैबोस नाम की प्रथा को भी शुरू किया था। ये क्वेश्चन भी आता है, सिजदा और पैबोस इनको किसने शुरू किया, तो आप बलबन को ही टिक करेंगे। इल्तुतमिश ने अपने काल में जो चालीसा दल का गठन किया था, उस चालीसा दल को खत्म किसने किया? गठन तो इल्तुतमिश ने किया था, उस दल को खत्म भी बलबन ने किया था। ठीक है, बलबन खुद इस चालीसा दल का सदस्य था, सुल्तान बना और सुल्तान बनते ही सबसे पहले इस दल को खत्म किया था। एक और क्वेश्चन बनता है, दिल्ली के किस सुल्तान ने लौह और रक्त की नीति को अपनाया था? तो इस नीति को भी किसने अपनाया था? बलबन ने अपनाया था। तो एक क्वेश्चन के साथ हमने इतने सारे प्रश्नों को यहां पर कवर किया।
अगला है हमारा फुतुहात ए आलमगीर किसकी पुस्तक है, या जो किताब है आपकी फुतुहात ए आलमगीर, इसको किसके द्वारा लिखा गया है? आलमगीर यानी औरंगजेब के ऊपर यह किताब लिखी गई है। जब हमने दिल्ली सल्तनत की क्लासेस को कवर किया था, मध्यकालीन इतिहास को शुरू किया था, तो मध्यकालीन इतिहास के जो इंपॉर्टेंट स्रोत हैं उनको भी हमने कवर किया। उसी में एक इंपॉर्टेंट किताब है फुतुहात ए आलमगीर, और यह किताब ईश्वर दास नागर ने लिखी है। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। जैसे आपके पास सवाल आता है बाबरनामा किसने लिखा है, बाबर के काल की, बाबर से जुड़ी जानकारियां का एक महत्वपूर्ण स्रोत है, बाबर ने खुद लिखा है। उसी प्रकार हुमायूं नामा गुलबदन बेगम ने लिखा है, अकबरनामा अबुल फजल ने लिखा है, तुजुक ए जहांगीरी जहांगीर ने खुद लिखी है। उसके बाद आता है शाहजहां का शासनकाल। शाहजहां के शासनकाल से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट किताबें हैं, जैसे शाहजहां नामा। शाहजहां नामा इनायत खान ने लिखी है। एक है शाहजहां से ही संबंधित है पादशाह नामा। पादशाह नामा मोहम्मद अमीन के द्वारा लिखी गई है। और फिर आता है औरंगजेब का काल, उसके काल की भी कुछ इंपॉर्टेंट किताबें हैं। उसमें सबसे प्रमुख है फुतुहात ए आलमगीर, इसको ईश्वर दास नागर ने लिखा है। एक किताब है जिसका नाम है मासिर ए आलमगीर, इस किताब को साकी मुस्तैद खान ने लिखा है। एक किताब है जिसका नाम है आलमगीर नामा, आलमगीर नामा को मिर्जा मोहम्मद काजिम ने लिखा है। और एक किताब है इसी के शासनकाल की है नुस्खा ए दिलकुशा, और यह किताब भीमसेन ने लिखी है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट किताबें जो मुगल काल से संबंधित हैं, मध्यकालीन इतिहास की हैं, इनके लेखक आपको पूछे जाते हैं। अगला, किस बंदरगाह को मुगल काल के दौरान बाबुल मक्का यानी मक्का का द्वार कहा जाता था? कई बार हमने इस प्रश्न को देखा है और ये क्वेश्चन आपसे बीपीएससी के प्री के एग्जाम में पूछा गया था। देखिए, बाबुल मक्का यानी मक्का का द्वार ये कहा जाता है सूरत बंदरगाह को। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। जो मक्का की तीर्थ यात्रा शुरू होती थी वो इसी बंदरगाह से शुरू होती थी, इसीलिए सूरत को मक्का का प्रवेश द्वार या मक्का का द्वार कहा गया है। सूरत बंदरगाह को पश्चिमी एशिया का प्रवेश द्वार भी कहते हैं, इसको भी ध्यान रखना। मक्का का द्वार तो कहते हैं, साथ में इसे पश्चिमी एशिया का प्रवेश द्वार भी कहा जाता था पुराने समय में। अगला, अष्ट प्रधान मंत्री परिषद किसके दरबार में थी? तो देखिए अष्ट प्रधान दिया है और आप अच्छे से जानते हैं एक आपके पास अष्ट दिग्गज भी है। अष्ट दिग्गज जो था वो विजयनगर शासनकाल में था या विजयनगर में स्थित था। जो आठ सर्वश्रेष्ठ कवि थे तेलुगु के, उनको कहा जाता था अष्ट दिग्गज। यह अष्ट प्रधान और अष्ट प्रधान जो होते थे वो मराठा प्रशासन में होते थे। ऑप्शन सी यहां पर सही आंसर हो जाएगा।
जो शिवाजी की मंत्रिपरिषद होती थी, आठ प्रमुख मंत्री होते थे, सारे मंत्री अपने अपने विभागों के प्रमुख होते थे, उन्हीं आठ मंत्रियों के समूह को अष्टप्रधान परिषद कहा जाता था। ठीक है, इसमें आठ मंत्री कौन-कौन से थे? सबसे पहले होते थे पेशवा। इनको साथ-साथ में नोट करते हुए जरूर चले, कई बार सवाल बनता है। पेशवा जो कि प्रधानमंत्री होता था, वर्तमान जो प्रधानमंत्री का पद है यानी मंत्रिपरिषद का जो प्रमुख होता था वो पेशवा होता था। इसके बाद होता था आमात्य, जो कि वित्त मंत्री होता था या राजस्व मंत्री होता था। इसके बाद नंबर तीन पर आता है वाक्यानवीस, यह वर्तमान गृह मंत्री के समान का पद था। चौथे नंबर पे आता है सुमंत, जिसको दबीर भी लिखा जाता है, यह वर्तमान विदेश मंत्री के समान था। पांचवें नंबर पे चिटनिस आता है, या जिसे शुरू नवीस भी लिखा गया है या जिसे सचिव भी कहा जाता है, यह आपके राजकीय पत्र व्यवहार का प्रमुख होता था। फिर नंबर छह पे आता है सेनापति, जो कि नॉर्मल सेना का अध्यक्ष होगा। उसके बाद न्यायाधीश, जो मुख्य न्यायाधीश है, और फिर होता था सद्र, जिसे पंडित राव भी कहते थे, धार्मिक मामलों का प्रमुख होता था। तो केवल पांच ही आपको, पांच भी नहीं, चार आपको केवल याद करने का, आमत्य वित्त मंत्री, वाक्यनवीस गृह मंत्री, सुमंत या दबीर विदेश मंत्री और सचिव आपका पत्र व्यवहार का प्रमुख। ठीक है, नेक्स्ट है, किस तिथि को रानी विक्टोरिया की उद्घोषणा जारी हुई थी? तो देखिए, रानी विक्टोरिया का जो घोषणा पत्र था उसे कब घोषित किया गया वो आपको पूछा गया है। इसे घोषित किया गया था एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को। आप जानते हैं अठारह सौ सत्तावन की क्रांति होती है, उस क्रांति को शांत करने में अंग्रेजों को लगभग डेढ़ वर्ष का समय लगता है। मई अठारह सौ सत्तावन में शुरू होती है, नवंबर अठारह सौ अट्ठावन तक पूरी तरीके से वो अपना नियंत्रण स्थापित कर पाते हैं। एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को इलाहाबाद में दरबार का आयोजन होता है और वहां पर जो उस समय गवर्नर जनरल था लॉर्ड कैनिंग, वो रानी विक्टोरिया का घोषणा पत्र पढ़ता है, जिसमें वो कहता है कि अब भारत में शासन कंपनी नहीं करेगी, अब डायरेक्ट ब्रिटिश क्राउन यहां पर शासन करेगा। जो गवर्नर जनरल है अब वो गवर्नर जनरल नहीं कहलाएगा, अब वो वाइसराय कहलाएगा। तो वो सारा जो पत्र था वो रानी विक्टोरिया की उद्घोषणा थी, जिसे इलाहाबाद में पढ़ा गया था एक नवंबर अठारह सौ अट्ठावन को। कई बार लोकेशन भी पूछ लेता है कहां पर पढ़ी गई, तो इलाहाबाद को आपने ध्यान रखना है, दिल्ली को टिक नहीं करना है, कलकत्ता को भी नहीं करना है, मद्रास को नहीं करना है, इलाहाबाद को करना है। अगला, निम्न में से कौन सा विद्रोह या आंदोलन लंबी दाढ़ी रखने पर कर लगाए जाने के कारण हुआ था? ये क्वेश्चन भी आपसे पेपर में कई बार पूछा गया है, अलग-अलग एग्जाम में आया है। अब उसी क्वेश्चन को अभी तक सिर्फ ये पूछता था कि इस आंदोलन का केंद्र कहां पर है, अब पूछ लिया आंदोलन हुआ क्यों।
देखिए, लंबी दाढ़ी रखने पर टैक्स लगाए जाने पर आपका वहाबी आंदोलन हुआ था। आपसे एक पेपर में पूछा गया था वहाबी आंदोलन का केंद्र कहाँ था, तो इसका केंद्र पटना में था। ठीक है, 1831 के आसपास ये आंदोलन होता है। इस आंदोलन के जो नेता थे वो सैयद अहमद थे। ठीक है, इसके अलावा जो मेन उद्देश्य था इनका वो इस्लाम धर्म में जो बुराइयां आई थी उनको दूर करना और मूल इस्लाम धर्म को पुनर्स्थापित करना, ये भी इसका एक उद्देश्य था और जो तात्कालिक कारण था वो ये था। ठीक है, नेक्स्ट है पाकिस्तान अथवा द पार्टीशन ऑफ इंडिया किसने लिखा था? तो एक और फेमस किताब है पाकिस्तान अथवा द पार्टीशन ऑफ इंडिया, और इस किताब को इस किताब को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने लिखा है। तो इनकी किताबें कई बार पेपर में पूछी गई हैं, तो इस एक और किताब को यहाँ पर नोट कर लेंगे, पाकिस्तान और द पार्टीशन ऑफ इंडिया किसकी है? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की भी एक किताब है जिसका नाम है इंडिया डिवाइडेड। तो इंडिया डिवाइडेड किसकी है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की। जवाहरलाल नेहरू की भी एक फेमस किताब है, आप सभी जानते हैं, द डिस्कवरी ऑफ इंडिया। तो तीनों किताबें महत्वपूर्ण हैं। अगला, इनमें से कौन न्यू इंडिया समाचार पत्र से संबंधित थे? तो न्यू इंडिया समाचार पत्र किसके द्वारा निकाला गया था? देखिए यंग इंडिया में इसको टिक मत करना जल्दबाजी में, यंग इंडिया महात्मा गांधी का था, ये न्यू इंडिया है। न्यू इंडिया समाचार पत्र एनी बेसेंट ने निकाला था। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। देखिए एनी बेसेंट के द्वारा दो समाचार पत्रों का संपादन किया गया था, एक था न्यू इंडिया और एक समाचार पत्र का नाम था कॉमनवील। तो कॉमनवील समाचार पत्र और न्यू इंडिया समाचार पत्र। जब एनी बेसेंट ने होम रूल लीग की स्थापना करी तो उसके प्रचार प्रसार के लिए उन्होंने इन दो पत्रों का इस्तेमाल किया, इनकी स्थापना करी। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा, पंजाब में कूका आंदोलन का प्रारंभिक उद्देश्य क्या था? कूका आंदोलन या कूका विद्रोह को लेकर भी आपके पास सवाल कई बार आया है। उत्तराखंड में ही ये दो से तीन बार पूछा गया है कि कूका आंदोलन का नेतृत्व कौन कर रहे थे। देखिए कूका आंदोलन से जुड़े हैं दो व्यक्ति। इस आंदोलन की जो शुरुआत करते हैं वो करते हैं भगत जवाहर मल। इस आंदोलन के शुरुआतकर्ता के रूप में भगत जवाहर मल को जाना जाता है। इनके बाद इस आंदोलन का जो नेतृत्व किया था वो राम सिंह ने किया था। दोनों व्यक्तियों के नाम आपसे पेपर में पूछे गए थे। ठीक है, जो ये कूका आंदोलन है इसका जो मेन उद्देश्य था सिख धर्म को परिष्कृत करना, यानी सिख धर्म में जो बुराइयां आई हैं उनको दूर करना और उसे फिर शुद्ध करना। ठीक है, किसके द्वारा चलाया गया तो आप कहेंगे भगत जवाहरमल ने इसकी शुरुआत करी थी और बाद में उनके शिष्य राम सिंह ने इसे आगे बढ़ाया था। ठीक है, 1840 के आसपास भगत जवाहरमल इसकी शुरुआत करते हैं और ये विद्रोह जो समाप्त होता है 1872 में होता है, जब जो राम सिंह थे, राम सिंह कूका इनका पूरा नाम था, इनको अंग्रेज रंगून भेज देते हैं, जहां पर 1885 में इनकी मृत्यु हो जाती है।
नेक्स्ट है, बंगाल विभाजन 16 अक्टूबर 1905 को किस दिवस के रूप में मनाया गया था? तो बंगाल विभाजन जो लागू हुआ था वो 16 अक्टूबर 1905 को हुआ था। इस दिन को शोक दिवस के रूप में मनाया गया था। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर हो जाएगा। अगला, बाल गंगाधर तिलक ने किस स्थान पर होम रूल लीग की स्थापना करी थी? होम रूल आंदोलन को लेकर हमने कई बार बात करी है। भारत में होम रूल लीग या होम रूल आंदोलन दो नेताओं ने चलाए थे, एक थे बाल गंगाधर तिलक और एक थी एनी बेसेंट। ठीक है, बाल गंगाधर तिलक ने होम रूल लीग की स्थापना पुणे में करी थी, जबकि एनी बेसेंट ने मद्रास में करी थी। तो आपसे बाल गंगाधर तिलक का पूछा है, पूना इसका सही आंसर होगा। ऑप्शन ए सही उत्तर है। बाल गंगाधर तिलक ने होम रूल लीग की स्थापना अप्रैल 1916 में करी थी, जबकि एनी बेसेंट ने सितंबर 1916 में करी थी। ठीक है, बाल गंगाधर तिलक का जो कार्य क्षेत्र था, किन किन क्षेत्रों में उनकी होम रूल लीग एक्टिव रहती थी, तो महाराष्ट्र में, कर्नाटक में और गुजरात में, और इनके अलावा पूरे देश में फिर एनी बेसेंट की होम रूल लीग काम करती थी। ठीक है, नेक्स्ट है, किस वर्ष मुजफ्फरपुर बम कांड की घटना घटी थी? देखिए, मुजफ्फरपुर बम कांड, इस घटना में जो सबसे युवा स्वतंत्रता सेनानी थे जिनको फांसी दी गई वे थे खुदीराम बोस। इस घटना में ये शामिल थे और इनको फांसी की सजा दे दी जाती है। जो मुजफ्फरपुर बम कांड हुआ था ये आपके 1908 में होता है। जो यहाँ के प्रमुख अधिकारी थे किंग्सफोर्ड, उनकी हत्या का प्रयास किया गया था लेकिन उसमें सफल नहीं हो पाए। खुदीराम बोस और प्रफुल्ल चाकी इनके साथी थे। प्रफुल्ल चाकी ने बाद में आत्महत्या कर ली थी। खुदीराम बोस को 1908 में ही फांसी की सजा दे दी गई थी। स्वतंत्रता संग्राम के दौरान सबसे कम आयु में शहीद होने वाले क्रांतिकारी खुदीराम बोस थे। तो उनको किस घटना में और वो घटना कब घटी वो आपको पता होना चाहिए। ठीक है, अगला, किस षड्यंत्र के मामले में तीन अंग्रेज अधिकारियों को साजिश करने के लिए गिरफ्तार किया गया था? एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नया क्वेश्चन है। देखिए, हमने एक क्वेश्चन पढ़ा था कि मेरठ षड्यंत्र मामला या मेरठ, मेरठ षड्यंत्र केस कब हुआ था। मेरठ षड्यंत्र मामला आपके 1929 में होता है। ठीक है, और इसी केस के दौरान कई सारे भारतीयों को गिरफ्तार किया गया था और बेसिकली जो कम्युनिस्ट नेता थे उनको गिरफ्तार किया गया था। उनके साथ साथ तीन अंग्रेज अधिकारियों को भी इसमें गिरफ्तार किया गया। उनके ऊपर भी आरोप लगाया गया कि आप भी साजिश अंग्रेजों के खिलाफ रच रहे हैं। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? मेरठ षड्यंत्र केस। नेक्स्ट है, असहयोग आंदोलन को निलंबित किया गया था। असहयोग आंदोलन की शुरुआत कब होती है? असहयोग आंदोलन को 1 अगस्त 1920 को शुरू किया गया था। ठीक है, और इसको खत्म कब किया गया, यानी स्थगित कब किया गया? इसे स्थगित किया गया था 1922 में। अब आपको डेट कैसे याद रहेगी, क्योंकि आपने पढ़ा है चौरा चौरी की घटना जो होती है वो कब होती है? वो होती है आपके फरवरी 1922 में होती है। एग्जैक्ट डेट की बात करें तो 5 फरवरी 1922 को हुई और इसके बाद 12 फरवरी को महात्मा गांधी ने इस आंदोलन को स्थगित कर दिया। चौरा चौरी की घटना में एक थानेदार और 21 सिपाही, टोटल 22 पुलिसकर्मियों को जिंदा जला दिया गया था भीड़ के द्वारा। इसी घटना से आहत होकर 12 फरवरी 1922 को इस आंदोलन को स्थगित किया गया। अगला, भारत सरकार अधिनियम 1935 को किसने गुलामी का चार्टर बताया था? तो 1935 का जो भारत सरकार अधिनियम था, सबसे लंबा अधिनियम अभी तक का, जितने भी अधिनियम आए थे ब्रिटिश काल के, इस अधिनियम को गुलामी का प्रतीक या गुलामी का चार्टर ये कहा था जवाहरलाल नेहरू ने। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। इसके अलावा जवाहरलाल नेहरू ने इस अधिनियम के बारे में एक बात और कही। उन्होंने कहा कि ये एक ऐसी गाड़ी है जिसमें ब्रेक हैं लेकिन इंजन नहीं है। तो किसने कहा इस एक्ट के लिए? जवाहरलाल नेहरू ने। जो जिन्ना था, जिन्ना ने इस अधिनियम को पूरी तरह से सड़ा हुआ अधिनियम कहा था। अगला, वह महिला स्वतंत्रता सेनानी कौन थी जो स्वतंत्रता आंदोलन की वायोवृद्ध महिला के रूप में विख्यात थी? तो किस स्वतंत्रता सेनानी को वायुवृद्ध महिला, ग्रैंड ओल्ड लेडी कहा जाता है? तो आप कहेंगे अरुणा आसिफ अली को। ऑप्शन ए सही आंसर होगा। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान भूमिगत रहकर इन्होंने आंदोलन का नेतृत्व किया था। और सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन इनको लेकर पूछा जाता है, आप जानते हैं कि जब भारत छोड़ो आंदोलन की घोषणा हुई, 8 तारीख को ग्वालियर टैंक मैदान पे महात्मा गांधी का भाषण हुआ और 9 तारीख से आंदोलन ने शुरू होना था। उसी रात 8 और 9 तारीख की जो बीच की रात थी उसमें सारे बड़े नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया। 9 तारीख को ग्वालियर टैंक मैदान पर जो झंडा फहराने का काम किया था वो इन्होंने किया था, क्योंकि सारे बड़े नेता अरेस्ट हो चुके थे। ठीक है, अगला, पूना समझौते पर हस्ताक्षर कब किए गए थे? कई बार हमने पूना समझौते को कवर किया है, इसमें क्या-क्या प्रावधान थे, कब हुआ, क्यों हुआ, सब हमने देखा। एक सिंपल सा क्वेश्चन है, डेट पूछी गई है, पूना समझौते पर हस्ताक्षर। इसके ऊपर हस्ताक्षर 24 सितंबर 1932 को किए गए थे। पूना समझौता महात्मा गांधी और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बीच में हुआ था। ठीक है, 24 सितंबर 1932 पे इस पर हस्ताक्षर हुए थे। अगला, राज्य की कार्यपालिका शक्ति राज्यपाल में निहित होगी, जिसका प्रयोग वह संविधान के अनुसार स्वयं या अपने अधीनस्थ अधिकारियों द्वारा करेगा। तो देखिए, राज्यपाल में कार्यपालिका शक्तियां होंगी राज्य की और उनका इस्तेमाल वो या तो खुद या अपने अधीनस्थ अधिकारियों के तहत करेगा। ये बात आर्टिकल एक सौ चौवन में कही गई है। ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। एक सौ तिरपन कहता है कि राज्य का राज्यपाल होगा। एक सौ चौवन कहता है कि राज्य की कार्यपालिका शक्तियां राज्यपाल में होंगी और एक सौ पचपन कहता है राज्यपाल की नियुक्ति के बारे में, ठीक है। और जो एक सौ छप्पन है वो राज्यपाल के कार्यकाल के बारे में बताता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट है राज्यपाल को लेकर के। अगला, निम्न में से किस वाद में सर्वोच्च न्यायालय ने संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत दिया था? देखिए, संविधान के मूल ढांचे, बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन का सिद्धांत सर्वोच्च न्यायालय ने केशवानंद भारती केस में दिया था। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। केशवानंद भारती केस का जो नतीजा आया था, जो फैसला आया था, वो उन्नीस सौ तिहत्तर में आया था और इसी में सुप्रीम कोर्ट ने संविधान के बेसिक स्ट्रक्चर का सिद्धांत दिया था। इसमें जो संविधान की प्रस्तावना है उसे संविधान का एक पार्ट माना गया था। एक तो आपने इसको याद करना है, बेसिक स्ट्रक्चर दिया गया संविधान का, उसको याद करना है। ये दोनों सवाल पूछे जाते हैं। इसी केस में सर्वोच्च न्यायालय ने कहा था कि आप संविधान में परिवर्तन कर सकते हैं, कहीं पर भी परिवर्तन कर सकते हैं, प्रस्तावना में भी, क्योंकि वो संविधान का पार्ट है, लेकिन आप बेसिक स्ट्रक्चर में छेड़छाड़ नहीं कर सकते, उसको परिवर्तित नहीं कर सकते। इससे पहले एक केस और हुआ था, केस का नाम था बेरूबारी केस। इसका फैसला उन्नीस सौ साठ में आया था और इस फैसले में प्रस्तावना को संविधान का पार्ट नहीं माना गया था। तो किसमें नहीं माना गया और किसमें माना गया, ये दोनों सवाल आपके पास बनते हैं, तो इन दोनों को भी याद करेंगे। तो फ्रेंड्स, ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने जीके के बीस इंपॉर्टेंट MCQs को यहाँ पर कवर किया। सभी क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस थे जिनको हमने अतिरिक्त तथ्यों के साथ कवर करने का प्रयास किया। उम्मीद करता हूं आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.